हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आप सबका मेरे न्यू ब्लॉग पे। और ब्लॉग की शुरुआत हो रही है शाम के तीन बजे से और दिन मंगलवार है। तो देखिए यहाँ पे husband कट कर रहे हैं तरबूज। तो आज तरबूज आया था और अब मौसम तरबूज का आ गया है, पूरी गर्मी तरबूज मिलता है और फ़ायदेमंद भी होता है, टेस्टी भी लगता है। वैसे मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, तो मैं अपने लिए यहाँ पे मैंगो शेक लेके बैठी हूँ। तो मुझे मैंगो शेक में ये नारियल बुरादा और चेरी डाल के खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो मैं पूरा ढेर सा मिला के यहीं पे ग्लास में मैंने लिया है। तो और ये लोग अपने लिए तरबूज लिए हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है और husband ये सब चीज़ ले आते हैं तो दोपहर में वही कट करते हैं, तरबूज हो गया, पपीता हो गया या मैंगो शेक बनाना हुआ तो उनको बहुत अच्छा लगता है, वो अपना बनाते भी हैं और खिलाते पिलाते हैं सबको। तो उनको ये सब हेल्प करते रहते हैं और किचन में काम करना थोड़ा बहुत उनको भी पसंद है, ये सब काम वो ईज़िली करते हैं। तो मैंने भी यहाँ पे एक दो पीस ले लिया था, बहुत ज़्यादा तो मुझे अच्छा नहीं लगता है और थोड़ा सा ये कच्चा था भी, बहुत ज़्यादा अभी पका नहीं था, तो इस वजह से इसकी मिठास बिल्कुल नहीं थी। नमक से मैंने एक दो पीस खाया, बस मैं चली गई, फिर ये लोग खा रहे थे। उसके बाद मैं आ गई थी किचन में और किचन में मैंने रख दिया था चाय, क्योंकि चाय तो ज़रूरी ही है और मेरे पापा को चार बजे चाय चाहिए ही चाहिए। तो चाहे गर्मी हो या ठंडी हो, कुछ भी हो, उनका नियम होता है मतलब शाम को चाय पीने का। तो फिर उनको चाय देने के बाद मैं यहाँ पे आ गई थी कपड़े फोल्ड करने। तो ढेर सारे कपड़े रखे थे, दो दिन के कपड़े हो गए थे, मैंने फोल्ड नहीं किया था। तो कपड़ों को अलग भी कर रही हूँ, जो प्रेस करने वाले थे उनको अलग किया और जो ऐसे ही फोल्ड करके रखने वाले थे तो उनको मैं फोल्ड कर रही हूँ। तो किचन के काम से खाली होने के बाद ये सभी दोपहर में के टाइम यही सब काम हो जाता है तो सही रहता है। फिर तो शाम को ज़्यादा खाना वाना बनाने में तो फिर टाइम मिलता नहीं है, तो ये सब काम इसी टाइम दोपहर में या फिर दोपहर के बाद तीन चार बजे ये सब काम हो जाते हैं तो सही रहता है। तो मैं यही सब कपड़ों को फोल्ड करके रख रही हूँ। तो फिर जब कपड़े फोल्ड हो गए तो सबको मैंने अलमारी में लगा दिया, जहाँ जहाँ जैसे जैसे रखना था। तो ये भी बहुत बड़ा काम होता है, सारे कपड़ों को अपनी अपनी जगह पे रखना। तो ये सब काम मैं इसी टाइम करती हूँ, क्योंकि सुबह और रात शाम के टाइम मतलब छः बजे के बाद तो इन सब कामों के लिए समय नहीं मिलता। फिर मैं आ गई थी यहाँ पे प्रेस करने। तो प्रेस भी मैं ज़्यादातर कपड़े घर पे ही करती हूँ, बाहर बहुत कम जाता है। इधर भी तो थोड़ा सा मैं बिजी थी तो कपड़े जा रहे थे, क्योंकि मैंने पौधे भी बहुत ज़्यादा लगा रखे हैं तो उन सबको भी समय देना होता है, वरना मैं सारे कपड़े घर पे ही शुरू से मैं प्रेस करती हूँ। मतलब शादी से पहले से ही मैं अपने यहाँ मायके में भी सारे कपड़े घर पे प्रेस करती थी और यहाँ ससुराल में भी शुरू से मैं सबके कपड़े प्रेस करती थी, एक भी कपड़ा बाहर नहीं जाता था। अभी थोड़ा सा काम में बिजी हो जाती हूँ या लेट हो जाता है एक दो दिन तो बाहर husband के कपड़े चले जाते हैं, बाकी तो सारे मैं घर पे ही करती हूँ। तो आजकल कपड़े प्रेस करने का वो जो है बहुत महँगा भी हो गया है तो इन सब छोटे छोटे कामों को घर पे कर लेने से छोटी छोटी बचत भी हो जाती है। और जब हम हाउस वाइफ घर पे हैं, अगर वर्किंग नहीं है तो घर पे इन सब कामों को तो कर ही सकते हैं। तो बस यही सब रूटीन होता है मेरा इवनिंग वाला या दोपहर में मतलब ठंड रहती है तो दोपहर में ही ये सब काम स्टार्ट हो जाते हैं और गर्मी है तो फिर तीन बजे, चार बजे ये सब काम होते हैं। तो कपड़े मैंने देखिए प्रेस कर लिया, एक मेरा सूट भी था तो अब इन, इन सबको मैं लगा दूँगी अलमारी में। उसके बाद फिर मैं आ गई थी किचन में और किचन में मैं बना रही हूँ ये उस मसूर दाल का जो है खड़ना बोला जाता है हम लोग के यहाँ। अब आप सब क्या बोलते हैं बताइएगा। इसका जो है मसूर दाल को मिक्सर ग्राइंडर में पीस के फिर हलवा जैसे बना के थाली में जमाया जाता है, फिर बर्फ़ी की तरह कट करके इसको तेल में फ्राई किया जाता है। बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्राई करके पकौड़ों की तरह सब लोग खाते भी हैं, फिर ग्रेवी में भी डाल दिया जाता है तो ग्रेवी बन जाती है, वो भी टेस्टी लगती है। तो बस मैं यहाँ पे इन्हीं पकौड़ों को छान रही हूँ। रेसिपी मैं आपके साथ पूरा शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि ब्लॉग बहुत ही लंबा हो जाता। अगर आपको रेसिपी जाननी होगी तो कमेंट करके बताइएगा, तो मैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर दूँगी। तो मैंने देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसको टाइम भी लगता है होने में, तो ये देखिए मैंने छान लिया है और अब मैं दे दे रही हूँ सबको खाने के लिए। तो एक बार सब लोगों ने इस तरह से फ्राई किए हुए पकौड़े खाए, फिर मैंने उधर खाना की भी तैयारी कर ली थी, आटा वगैरह लगा के रख दिया था, चावल बना दिया था कि मैं आराम से इन पकौड़ों को फ्राई करूँगी, फिर उसके बाद ग्रेवी लगाऊँगी, उसके बाद तो सब लोग फिर खाना खाएंगे।
तो ये बेसन का भी बनता है और चने दाल को पीस के भी बनता है और मसूर दाल का भी, किसी भी दाल का आप बना सकते हैं। जैसे मैं बेसन का और ये मसूर दाल का या चने दाल का बनाती हूँ, बहुत ही टेस्टी लगता है, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। और इन लोग को भी ऐसे ही फ्राई करके देती हूँ तो ये लोग भी घर में सब लोग मन से खाते हैं। और ग्रेवी वाला तो बहुत ज़्यादा मतलब ग्रेवी सब लोग खाते हैं, लेकिन उसमें जो पकौड़े डाले रहते हैं वो सब लोग उतने मन से नहीं खाते हैं। फिर पकौड़ों को फ्राई करके मैंने यहाँ पे मसाला डाल दिया था, कढ़ाई में मसाला मैं भून रही थी और इधर कुछ बर्तन थे धुले हुए तो उन सबको भी मैं लगा रही थी। तो किचन में साथ के साथ ये सब भी काम होते रहते हैं, खाना भी बनता रहता है और साथ के साथ ये सब काम भी कर देने से सही रहता है, वरना बाद में सारा काम फैला होता है तो फिर बाद में करने से बहुत ही टाइम लग जाता है। तो उधर मसाला भून रहा था और मैं इधर ये सब काम निपटा रही थी। तो अभी मैंने इसमें प्याज, टमाटर और ये अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाला था। सूखे मसाले अभी मैं डाल रही हूँ। तो इसकी ग्रेवी बिल्कुल आसान है, जैसे सभी सब्जियों की ग्रेवी बनाई जाती है बिल्कुल वैसे ही बनाना है। थोड़ा सा मटेरियल बढ़ा दिया जाता है, प्याज, लहसुन ये सब चीज़ें बढ़ा दी जाती हैं तो सब्जी टेस्टी हो जाती है। और सूखे मसाले जो नॉर्मल सभी सब्जियों में पड़ते हैं बस वही सब मैं डाल रही हूँ। तो शाम से रात तक की यही रूटीन होती है। शाम से ही, दोपहर से ही काम में मैं लग जाती हूँ, घर के छोटे मोटे काम शुरू कर देती हूँ एक दो घंटे आराम करने के बाद, और फिर रात तक ये सब काम होते ही रहते हैं। तो बस ग्रेवी मैंने बना दिया था, फिर मैं यहाँ पे रोटी बना रही हूँ और अब खाना भी निकाल दूँगी। तो खाना बन गया है और अब सब लोग खा भी लेंगे। खाना खाने के बाद फिर वही किचन क्लीनिंग, सामान को सब सही से रखना, जगह जगह रखना, यही सब होता है। तो मैं यहाँ पे खाना निकाल रही हूँ पापा को। सबसे पहले पापा ही खाना खाते हैं, नीचे रहते हैं तो उनको नीचे ले जाना पड़ता है खाना। तो मैं बस यहाँ पे निकाल रही हूँ। ये देखिए ग्रेवी मैंने बना ली है।
तो खाना लग गया है और ये देखिए बहुत टेस्टी खाना बना था, आप सब भी खा लीजिए। वैसे अपने हाथ का बनाया खाना सबको टेस्टी ही लगता है। तो इसकी सब्ज़ी अच्छी बनती है हमारे यहाँ, तो सब लोग खाते हैं मन से। अगर आपको रेसिपी चाहिएगा तो आप ज़रूर बताइएगा। और बस ब्लॉग का अंत मैं यहीं पे कर रही हूँ। थोड़ा सा और रोटी बना के एक दो हम लोग अपने लिए भी खाना निकाल लेंगे। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।